नमस्कार, Mission Genius Mind Consultant Private Limited से संजीव मलिक। ये सेल्फ हिप्नोसिस वीडियो पढ़ाई में अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, कंसंट्रेशन और मेमोरी इंप्रूव करने और exam anxiety को ओवरकम करने के लिए बनाया गया है। इसका आप नॉर्मल दिनों में भी उपयोग कर सकते हैं और एग्जाम के दिनों में तैयारी करते हुए तो खास तौर पे अपनी एंजाइटी को ओवरकम करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। एग्जाम के दिनों में विशेष रूप से आपकी ऊर्जा पहले से बेहतर हो, मन शांत रहे, जो पढ़े वो याद रहे और आपकी परफॉर्मेंस पहले से बेहतर हो सके, इसके लिए इस वीडियो को दिन में कम से कम एक बार जरूर देखें और अगर 5 दिन लगातार देख सकें तो आपको बहुत अधिक फायदा होगा। इस वीडियो को एंड तक देखें, पूरे प्रोसेस को फॉलो करें, बीच में ना उठें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। साथ ही बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी आपको नए वीडियोस का मिलता रहे। अब यहां से इस ऑडियो की शुरुआत होती है। अपना पूरा ध्यान सामने चल रहे टनल पर लगाएं, Spiral पर लगाएं। इस स्क्रीन को मैक्सिमाइज कर लें और इसे देखते रहें। एक कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं। मन को विचारों से खाली करने के लिए कुछ समय डीप ब्रीदिंग करें। गहरा श्वास लें और छोड़ें।
गहरा श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें, लेते रहें, छोड़ते रहें, लेते रहें, छोड़ते रहें। अपनी नजरें लगातार इस स्क्रीन पर बनाए रखें, लगातार देखते रहें, देखते रहें। अपने आप को ढीला छोड़ते जाएं। इस स्क्रीन को देखते देखते, स्पाइरल को देखते देखते आपका मन शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है। अभी ब्रीद इन करते रहें, ब्रीद इन करते रहें, मन शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है। पूरी तरह इस टनल की गहराई में जाने की कोशिश करें, साथ में अपनी कल्पना जोड़ दें कि आप गहरे जाते जा रहे हैं, गहरे जाते जा रहे हैं, गहरे जाते जा रहे हैं। श्वास को अभी भी चलाते रहें, जोर से inhale exhale, inhale exhale, inhale exhale. सामने देखते रहें और अब श्वास पर कंट्रोल छोड़ दें। शरीर को ढीला होने दें, ढीला होने दें। जैसे जैसे आप इस टनल को देख रहे हैं, इस स्पाइरल को देख रहे हैं, आपकी आंखें भारी होती जा रही हैं, आंखें भारी होती जा रही हैं, आंखें भारी होती जा रही हैं और आप गहरे नींद की अवस्था में पहुंचते जा रहे हैं। गहरे जाएं, गहरे जाएं, गहरे जाएं, गहरे जाएं। मन बिल्कुल शांत होता जा रहा है, मन बिल्कुल शांत होता जा रहा है। आंखें अपने आप भारी होने लगी हैं, पलकें भारी होने लगी हैं, शरीर ढीला होता जा रहा है, शरीर ढीला होता जा रहा है, शरीर ढीला होता जा रहा है, मन शांत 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 होता जा रहा है। आंखें और भारी, और भारी, और भारी। आंखें इतनी भारी हो चुकी हैं कि अब आपका आंखों पर कोई कंट्रोल नहीं है और आंखें अपने आप बंद होती चली जा रही हैं और आप एक गहरी नींद में प्रवेश करते जा रहे हैं।
अब आप तब तक इस ट्रांस की स्टेट में रहेंगे जब तक मैं आपको eyes open wide awake command नहीं दूंगा, तब तक आप इसी गहरी ट्रांस की स्टेज में रहेंगे। मेरी इंस्ट्रक्शन के बिना अभी आप इसी ट्रांस की स्टेज में ही गहरे जाते जाएंगे, गहरे जाते जा रहे हैं और गहरे जा रहे हैं, गहरे जा रहे हैं। आंखें भारी, आंखें भारी, नींद आती जा रही है, नींद आती जा रही है। शरीर बिल्कुल ढीला पड़ता चला जा रहा है। आपकी चेतना इस टनल के अंदर गहरे समाते जा रही है। आप इस टनल के अंदर और गहरे जा रहे हैं, और गहरे, और गहरे, और गहरे। मेरे 1 से 10 की गिनती तक आप इस टनल की गहराई में और डीप मोस्ट लेवल पर पहुंच जाएंगे। इस टनल की गहराई आपके अवचेतन मन की गहराई है। इसके अंदर गहरे जाते जाएं। 1, गहरे जाएं, गहरे जाएं, गहरे जाएं। आंखें भारी, मन शांत होता जा रहा है, शरीर ढीला पड़ता जा रहा है। जैसे ही मैं काउंट बढ़ाऊंगा आपका मन पहले से भी हजारों गुना गहरी शांत अवस्था में पहुंच जाएगा। 2, गहरे और गहरे जाएं और गहरे जाएं। आंखों पर, शरीर पर कंट्रोल छोड़ दें, कंट्रोल छोड़ दें। शरीर ढीला भारी रिलैक्स होता जा रहा है, ढीला भारी रिलैक्स होता जा रहा है, ढीला भारी रिलैक्स होता जा रहा है। और गहरे जाएं, और गहरे, और गहरे। 3, गहरे जाएं और गहरे जाएं। 4, और डीप जाते जा रहे हैं। आंखें भारी, नींद गहरी, मन शांत। 5, और शांत मन। 6, शरीर बिल्कुल ढीला, शरीर बिल्कुल ढीला, हाथ पैर के सारे मसल ढीले, गर्दन के सारे मसल ढीले हो चुके हैं। 6, गहरे जाएं और गहरे जाएं। 7, और गहरे। 8, और गहरे। जैसे ही मैं आपको 10 कहूंगा, आप इससे लाखों गुना डीप रिलैक्सेशन में पहुंच जाएंगे।
9। मन बिल्कुल शांत हो चुका है, शांत हो चुका है, शांत हो चुका है। मेरे 10 कहते ही आप बिल्कुल अपने अवचेतन की आखिरी गहराई पर पहुंच जाएंगे और गहरी नींद में चले जाएंगे। आपको मेरी आवाज लगातार सुनाई देती रहेगी और आप एक गहरी नींद की अवस्था में चले जाएंगे, एक गहरी नींद की अवस्था में चले जाएंगे। मेरे 10 कहते ही आपके अवचेतन के द्वार मेरे लिए खुल जाएंगे और मेरी हर चीज आपको, हर आवाज का हर पार्ट आपको सुनाई पड़ेगा। और ये 10, शरीर बिल्कुल ढीला, मन बिल्कुल शांत। इस समय आप अपने अवचेतन की गहराई पर पहुंच चुके हैं। आज से आपका कॉन्फिडेंस हजारों गुना बढ़ चुका है। आप पूरी तरह से फोकस्ड हैं, आप एकदम शांत हैं, रिलैक्स्ड हैं और आपका माइंड बिल्कुल क्लियर है। आप पूरी तरह से फोकस्ड हैं। आपको अच्छे से पता है कि किसी भी एग्जाम का मतलब केवल इतना होता है कि आप अपनी नॉलेज किसी के सामने प्रकट कर सको। और क्योंकि आपने अभी अपनी स्टडी हैबिट्स को बहुत अच्छे से इंप्रूव कर लिया है, आपके लिए काम बहुत आसान है। एग्जाम में अपीयर होना, एग्जाम को क्लियर करना और अपनी best of the best performance देना, ये आपके लिए बेहद आसान है। आप पूरी तरह से प्रिपेयर होकर जाते हैं और आपको एग्जाम में अपीयर होने में बहुत मजा आता है, क्योंकि एग्जाम एक नई अपॉर्चुनिटी है अपनी पावर्स दिखाने के लिए, अपने आप को प्रूव करने के लिए। एग्जाम के दिनों में आप बिल्कुल शांत रहते हो, बिल्कुल क्लियर माइंडेड रहते हो, फोकस्ड रहते हो और जो कुछ भी आपने याद किया होता है, पढ़ा होता है, वो सारी चीजों को बहुत अच्छे से आसानी से रिकॉल कर पाते हो और एग्जाम में बेहतरीन तरीके से प्रेजेंट कर पाते हो, लिखने का हो या वोकल हो, दोनों केसेस में आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहती है। आप जो कुछ भी पढ़ के गए हैं वो तो आपको याद रहता ही है, साथ ही आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स इतने बेहतर हैं कि आने वाली कोई भी अननोन समस्याओं को, अननोन प्रॉब्लम्स को आप बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर पाते हो। आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बहुत अच्छी है। हर एक आने वाली प्रॉब्लम को आप एज ए अपॉर्चुनिटी देखते हैं। आपको अच्छे से लगता है कि जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो अपना सॉल्यूशन साथ लेकर आ रही है और आपको उस सॉल्यूशन तक पहुंचना बहुत अच्छे से आता है। आपका अवचेतन मन किसी भी समस्या का समाधान कर सकता है। आज से लोग आपको अ ग्रेट प्रॉब्लम सोल्वर या संकट मोचन के नाम से जानेंगे, क्योंकि आपके पास हर एक समस्या का एक बेहतरीन समाधान मौजूद होता है। और इसी कॉन्फिडेंस के कारण आज से आपकी किसी भी एग्जाम को हैंडल करने की तैयारी बहुत अच्छी होती है। आपका कॉन्फिडेंस देखने वाला होता है, आप पूरी तरह से प्रिपेयर्ड होते हैं और आप हमेशा काम और रिलैक्स रहते हैं, बिल्कुल रिलैक्स रहते हैं, क्योंकि आपने पहले से तैयारी की होती है, इसलिए आप बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंट रहते हैं। जब भी आप एग्जाम पेपर अपने सामने देखते हैं, आप सारे पेपर को दो बार जल्दी से स्टडी कर लेते हैं और आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि कौन से क्वेश्चंस आपको क्लियर आते हैं और कहां पर आपने पहले अटेम्प्ट करना है, ये आपको बिल्कुल क्लियर हो जाता है और आप इसी स्ट्रेटजी के हिसाब से अपने एग्जाम को अटेम्प्ट करते हो और आप वही लिखते हो जो पूछा गया है। बिल्कुल सही सही आंसर आपके अंदर से आता है। प्रॉपर तरीके से आप डायग्राम बनाते हो, पिक्चर्स बनाते हो। जो कुछ भी आपने स्टडी किया होता है वो आपके सबकॉन्शियस में हमेशा रहता है और जब आप क्वेश्चंस पढ़ते हैं, आंसर अपने आप आपके दिमाग में फ्लोट करते हैं और सही सही भाषा में, सही सही अंदाज में आप उन आंसर्स को लिख पाते हैं।
कभी गलती से आपको किसी आंसर में श्योरिटी नहीं होती या आपको थोड़ी बेचैनी होने लगती है, तो आप जैसे ही अपनी आंखें 10 सेकंड के लिए बंद करके एक डीप ब्रीदिंग लेते हैं और अपने श्वास को पूरा खाली करते हैं, आप तुरंत आपका माइंड ओपन हो जाता है और उस प्रॉब्लम का समाधान आपके अंदर अपने आप आने लगता है और आप बेहतरीन तरीके से उसका जवाब, उसका आंसर लिख सकते हैं। आप बहुत कॉन्फिडेंट हैं, प्रिपेयर्ड हैं, रिलैक्स्ड हैं, आपके पास पूरा कंट्रोल है, अपने एग्जाम्स का कंट्रोल आपके पास रहता है और आप हमेशा बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस देकर आते हैं और एग्जाम में हमेशा टॉप परफॉर्मेंस देते हैं, टॉप रिजल्ट्स गेन करते हैं। मैंने जो कुछ भी कहा है आपके अवचेतन के अंदर पूरी तरह से इम्प्रिंट हो जाएगा और आपको सदा याद रहेगा, आपका अवचेतन इस पर सदा अमल कर सकेगा। Lock, lock, lock. आगे से जब कभी आप अपने आप को 3 बार शांति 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 कहेंगे तो आपका मन बिल्कुल शांत हो जाएगा। आगे से जब कभी आप अपने आप को 3 बार शांति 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 कहेंगे तो आपका मन बिल्कुल शांत हो जाएगा। आगे से जब कभी आप मेरी आवाज में 3 बार स्लीप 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 सुनेंगे तो आप इससे भी लाखों गुना गहरे रिलैक्सेशन में पहुंच जाएंगे। आगे से जब कभी आप मेरी आवाज में 3 बार स्लीप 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 सुनेंगे तो इससे भी लाखों गुना गहरे रिलैक्सेशन में पहुंच जाएंगे।
मेरे 1 से 3 की गिनती तक आप इस रिलैक्सेशन स्टेज से बाहर आ जाएंगे और बहुत ही एनर्जेटिक फील करेंगे। 1, टेक ए डीप ब्रेथ, गहरी सांस लें। 2, दोनों हाथों को, दोनों पैरों को हिलाएं। 3, दोनों हाथों को रब करके आंखों पर लगा लें। Eyes open, wide awake, wide awake. Thank you. Mission Genius Mind के इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी वेबसाइट mindguruindia.com पर अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करें ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस का अपडेट मिलता रहे। Thank you.